नमस्कार दोस्तों, मैं Bhaskar Mishra स्वागत करता हूं आप सभी का देश के number one education platform wifistudy पर, which is a part of Unacademy. मेरे जितने भी दोस्त, साथी, मित्र इस समय सेशन में जुड़ चुके हैं, सभी को गुड आफ्टरनून और very good afternoon to all of you guys. क्या हाल चाल है आप सभी के? फटाफट सभी लोग सेशन को शेयर करेंगे दोस्तों। आपको पता है कि मैं मंडे टू फ्राइडे आपको मिलता हूं wifistudy पर एक बजे, और सैटरडे और संडे को मिलता हूं आपको Unacademy पर मैराथन क्लासेस के साथ, सैटरडे संडे मैराथन क्लासेस के साथ। याद रखिएगा कहाँ पर दोस्तों, Unacademy प्लेटफॉर्म फ्री क्लास होती है, जुड़ सकते हैं अपनी पढ़ाई को, अपनी तैयारी को और धार देने के लिए मेरे साथ। सामने कोड दिख रहा है मिश्रा टेन, किसी भी सब्सक्रिप्शन के लिए आप इस कोड का इस्तेमाल कर सकते हैं, चाहे वो आप एसएससी का हो, bank, railway, UPSC, CT, TT, JE, John मन तॉन। ठीक है बच्चे, तो आप फटाफट इस कोड को अपने दिमाग में बसा लीजिए, मिश्रा टेन, पाएंगे दस परसेंट की छूट। और साथ साथ में जो नए बच्चे हैं जो पहली बार Unacademy एप्लीकेशन इंस्टॉल कर रहे हैं और फ्री क्लास एक्सेस करना चाहते हैं, उसके लिए भी आप इस कोड का इस्तेमाल कर सकते हैं। ठीक है बच्चे, मंडे टू फ्राइडे हम लाते हैं आपके लिए एक बजे क्लास, मंडे टू फ्राइडे। और सैटरडे संडे को जो हमारी क्लास होती है दोस्तों, वो होती है Unacademy पर, और याद रखिएगा ये भी एक ही बजे होती है। इस पूरे शेड्यूल को सेट किया गया है आपके लिए, जैसे आपकी पढ़ाई को हम और तेज़ धार दे पाएँ। करंट अफेयर हर एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, इसीलिए Unacademy पर विस्तार पूर्वक करंट अफेयर का सेशन लाया जाता है आपके लिए दोस्तों। कितने बजे? आठ बजे। कौन सी कैटेगरी में? बैंक गोल्ड में। तो मेरा नाम याद कर लीजिए, Bhaskar Pratap Mishra is my name, जिसकी मदद से आप मेरी क्लास एक्सेस कर सकते हैं। ये मेरा नाम है दोस्तों, और इस नाम को Unacademy एप्लीकेशन पर सर्च करिए, फॉलो करिए, नोटिफाई मी करिए, जिससे नोटिफिकेशन लगातार मिलती रहेगी। ये कोड है, इसका इस्तेमाल करिए। शुरू कर देते हैं सेशन को। आप बोल लेंगे सर कितनी सारी बातें बता रहे हैं, नहीं, अब सेशन की शुरुआत करते हैं। धड़ाधड़ क्वेश्चन चलेंगे, मजा आएगा पढ़ने में। ग्यारह दिसंबर का दिन है आज दोस्तों, शुक्रवार है। स्वागत है आप सभी का। पहला सवाल बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आने वाले समय के हिसाब से देखा जाए तो बांग्लादेश और भारत के संबंधों को, व्यापार को बढ़ावा मिलेगा इस प्रोजेक्ट से। वो नदी कौन सी पूछा जा रहा है जिससे, जिस पर बांग्लादेश को त्रिपुरा से जोड़ने के लिए, ये बांग्लादेश को भारत से जोड़ने के लिए राज्य कौन सा है दोस्तों? त्रिपुरा जोड़ा जाएगा। उस ब्रिज का नाम नहीं पूछा जा रहा, बल्कि पूछा जा रहा उस नदी का नाम जिस पर यह पुल निर्माण की प्रक्रिया चल रही है। और बोला गया था सरकार द्वारा दिसंबर दो हज़ार बीस में ये प्रक्रिया पूरी हो जाएगी। उस नदी का नाम क्या है? फटाफट जवाब दे दीजिए, फटाफट जवाब दे दीजिए। उसी नदी के नाम पर इस ब्रिज का भी नाम है।
दोस्तों रफ्तार के साथ आपको जवाब देना है, देखते हैं कौन से बच्चे सही जवाब दे पा रहे हैं। मेरे दोस्तों आंसर जो है वो है फेनी नदी। ये जो फेनी नदी है दोस्तों, फेनी नदी, ये इस पर जो ब्रिज तैयार हो रहा है इसका नाम भी फेनी ब्रिज है और ये बांग्लादेश को त्रिपुरा से जोड़ेगा। जब त्रिपुरा की बात करते हैं दोस्तों तो ये नॉर्थ ईस्ट के स्टेट्स में आता है और सेवन सिस्टर का हिस्सा है। यहाँ पर सीएम इस समय जो हैं उनका नाम है विप्लव देव कुमार, विप्लव देव याद रखेगा। और साथ साथ में जो गवर्नर है उनका नाम है रमेश बैस, रमेश बैस जो हैं वो गवर्नर है। विप्लव देव की जब बात की जाती है तो भारतीय जनता पार्टी से आते हैं, बीजेपी की सरकार है यहाँ पर इस समय। और त्रिपुरा एक और कारण से चर्चाओं में था, एक जनजाति है ब्रू जनजाति, जो कि ब्रू जनजाति जो कि मिजोरम से है जुड़ी हुई, लेकिन 1997 की जब बातें करते हैं हम, उन्नीस सौ सत्तानवे की बात करते हैं, तो जनजातियों में आपस में बोल सकते हैं कि जनसंहार हुआ, आपस में लड़ाई झगड़ा हुआ और विवाद हुआ। उस विवाद के कारण ब्रू जनजाति को मिजोरम छोड़ना पड़ा और रिफ्यूजी के तौर पर त्रिपुरा में लंबे अरसे से रह रहे थे। अब त्रिपुरा सरकार ने ब्रू जनजाति को यहाँ पर परमानेंट तौर पर रहने के लिए और परमानेंट नागरिकता दे दी है। ये चर्चाएं खबरों में थी, बेटा दिमाग में रखिएगा, एग्जाम में पूछा जा सकता है ब्रू कहाँ के हैं, मिजोरम के, कहाँ पे इनको जगह दी गई है, नागरिकता दी गई है, त्रिपुरा में दी गई है। सीएम, गवर्नर और खबर आपको बता दी गई है। चलते हैं आगे की तरफ, देखते हैं और क्या-क्या खबरें हैं आपके नजरिए से, इंपॉर्टेंट एग्जाम के नजरिए से। तो एक नदी जिसका नाम है इजई रिवर, इजई नदी काफी चर्चाओं में थी इस वर्ष, और इस पर भारतीय रेलवे द्वारा, इंडियन रेलवे द्वारा बेटा दुनिया का सबसे ऊंचा रेलवे पुल बनाया जा रहा है, सबसे लंबा नहीं बल्कि सबसे ऊंचा। ठीक है बच्चे, ये टॉलेस्ट है, सबसे ऊंचा है, याद रखिएगा। और पूछा जा रहा है इसकी ऊंचाई कितनी है और साथ साथ में कौन से राज्य में है। देखिए मेरे दोस्तों, इजई नदी की जब बात करते हैं, इस पर इंडियन रेलवे द्वारा विश्व का सबसे ऊंचा world tallest pier railway bridge तैयार किया जा रहा है। कौन से स्टेट में है और इसकी ऊंचाई कितनी है, आपको जवाब देना है। असम बिल्कुल गलत जवाब दोस्तों, असम सही नहीं है, मिजोरम सही नहीं है, Manipur is the right answer. Manipur state है, इजई रिवर है और 141 मीटर इसकी ऊंचाई है दोस्तों। इससे पहले ये रिकॉर्ड जो था वो मोंटेनेग्रो में था, मोंटेनेग्रो एक कंट्री है दोस्तों, वहां पर दुनिया का सबसे ऊंचा पुल था। अब ये जो खिताब है, ये जो रिकॉर्ड है, ये भारत के पास आ चुका है। इंडियन रेलवे इस ब्रिज को तैयार कर रही है दोस्तों, जल्दी तैयार हो जाएगा और सेवाएं शुरू हो जाएंगी। तो इस प्रकार के सवाल एक्सेप्शनल केस के हैं, आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, किसी भी एग्जाम में आ सकते हैं दोस्तों, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो मेरे दोस्तों मैं बीच बीच में बताता रहूंगा आपको।
डेली आठ बजे सुबह करंट अफेयर एट ए एम पर, और साथ साथ में मेरे प्यारे दोस्तों सैटरडे संडे को एक बजे क्लास है आपकी किस पर, Unacademy पर, रेलवे कैटेगरी में। आगे बढ़ें, देखते हैं और कौन कौन सी खबरें हैं आपके लिए। भारत का सबसे लंबा नदी पुल ढोला सदिया ब्रिज जिसे बोलते हैं आप लोग, कौन से राज्य में है और किस नदी पर है? देखिए, जब आपसे पूछा जाता है लॉन्गेस्ट रिवर ब्रिज, यानी कि नदी पर बना हुआ ब्रिज सबसे लंबा देश में कौन सा है, लोग अलग-अलग धारणाएं रखते हैं, अलग-अलग जानकारियां हैं, लेकिन जो सही जानकारी है मेरे दोस्तों वो पुल है ढोला सदिया पुल। ढोला ये जो इलाका है, ये गांव है जो कि असम में है, जो कि कहाँ पर है मेरे दोस्तों, ये असम में है। सदिया की जब बात करते हैं बेटा, ये अरुणाचल प्रदेश में है, और इन दोनों को कनेक्ट करता है एक ब्रिज जिसे नाम दे दिया गया है ढोला सदिया ब्रिज, जिसकी लंबाई 9.15 किलोमीटर है। याद रखिएगा 9.15 किलोमीटर। आपसे पूछा जा सकता है कौन सी नदी पर है, ठीक है बच्चे, तो असम में है, ये असम में है और लोहित नदी पर है। चौथा आंसर एकदम दुरुस्त है। आंसर क्या है मेरे दोस्तों, असम और लोहित नदी। जब लोहित नदी की बात करते हैं तो ये सहायक नदी मानी जाती है या ट्रिब्यूटरी नदी मानी जाती है ब्रह्मपुत्र की। किसकी? ब्रह्मपुत्र की ट्रिब्यूटरी नदी जानी जाती है। एग्जाम में क्वेश्चन बन सकता है आपसे। आपसे एग्जाम में ये पूछा जा सकता है दोस्तों, ढोला सदिया ब्रिज जो है कौन सी नदी पर है। आपसे ये पूछा जा सकता है ढोला सदिया जो ब्रिज है इसको कौन सा नाम या कौन से क्लासिकल सिंगर हैं जो कि भारत रत्न अवार्डी भी हैं, जिनके नाम पर इस पुल को नाम दे दिया गया है। तो उनका नाम है दोस्तों भूपेन हजारिका, जिन्हें 2019 में भारत रत्न से नवाजा गया था। उनके नाम पर ढोला सदिया ब्रिज का नाम रख दिया गया है। अब ये ब्रिज भूपेन हजारिका ब्रिज के नाम से जाना जाता है और उसी से संबंधित खबर यह है आपके सामने। 9.15 किलोमीटर ये ढोला सदिया ब्रिज है, इससे लोहित नदी पर बनाया गया है दोस्तों। ये ट्रिब्यूटरी है ब्रह्मपुत्र की, लिंक करती है ढोला असम और सदिया इन अरुणाचल प्रदेश। ब्रिज का नाम जो है वो भारत रत्न अवार्डी भूपेन हजारिका के नाम पर कर दिया गया है। अब ये ब्रिज भूपेन हजारिका ब्रिज के तौर पर जाना जाता है। इन खबरों को मैं दो बार बता चुका हूं, अब तो ये खबर आपको रट जानी चाहिए। आपसे पूछा जाता है भूपेन हजारिका को भारत रत्न कौन से वर्ष में दिया गया दोस्तों, 2019 में। याद रखिएगा, भारत रत्न की जब बात करते हैं, देश का सबसे सर्वोच्च सिविलियन पुरस्कार है, हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है मेरे दोस्तों। मैक्सिमम तीन लोगों को दिया जा सकता है एक वर्ष में। 2020 का अभी तक अनाउंस नहीं किया गया है। 2019 में तीनों लोगों को दिया गया था, प्रणब मुखर्जी, भूपेन हजारिका और नानाजी देशमुख।
पहला अवार्ड 1954 में दिया गया था। तीन लोगों को ट्रिपल आर के तौर पर याद करते हैं, सीवी रमन, राधाकृष्णन और राजगोपालचारी। याद रखिएगा ये सारी पॉइंट्स जो हैं बहुत इंपॉर्टेंट हैं और इसी अंदाज में और इससे बेहतर और इससे ज़्यादा समय लेकर हम आपको पढ़ाते हैं Unacademy पर। आप हमसे जुड़ सकते हैं Unacademy के सेशन में भी। अब अगला सवाल, विश्व की सबसे बड़ी नदी झील, नदी झील के बारे में पूछा जा रहा है, रिवर लेक के बारे में पूछा जा रहा है। नदी द्वीप होना चाहिए, यहाँ पर थोड़ी सी गलती है मेरे दोस्तों, ये है नदी द्वीप, यहाँ पे सही करना जरूरी है, थोड़ी सी गलती हो गई है। नदी द्वीप है मेरे दोस्तों, ये क्या है? नदी द्वीप यानी कि आइलैंड, रिवर आइलैंड के बारे में पूछा जा रहा है। पूछा जा रहा है विश्व का सबसे बड़ा जो नदी द्वीप है जिसका नाम है माजुली, चर्चाओं में रहता है काफी ज्यादा, वर्ल्ड लार्जेस्ट है, एग्जाम में कई बार पूछा गया और आने वाले समय में एग्जाम में पूछा जाएगा। स्टैटिक का सवाल है, कौन से राज्य में है, किस नदी पर है, यानी कि कौन सी नदी में है और कौन से स्टेट में है। सवाल बन सकता है आपके एग्जाम में। इसी प्रकार के सवाल मैं लाता रहूंगा आपके लिए, जो आपके एग्जाम के लिए काफी इंपॉर्टेंट होते हैं दोस्तों। सही जवाब है असम स्टेट है और ब्रह्मपुत्र नदी पर है। असम राज्य है और ब्रह्मपुत्र नदी पर है मेरे दोस्तों। असम की जब बात करते हैं तो सीएम सर्बानंद सोनोवाल है यहाँ पर सीएम, याद रखिएगा सर्बानंद सोनोवाल। सर्बानंद सोनोवाल जो हैं वो सीएम हैं और गवर्नर हैं जगदीश मुखी। जगदीश मुखी जो हैं वो गवर्नर हैं। आपसे कोई पूछे ब्रह्मपुत्र की सबसे लंबी सहायक नदी तो सुभानश्री है उस नदी का नाम, एग्जाम में पूछा जा सकता है। कई सवाल बन सकते हैं दोस्तों आपसे। ऐसे ही एक और सवाल है, गुवाहाटी की जब बात करते हैं हम लोग, जो कि बड़ा शहर है असम का, और गुवाहाटी में ही सबसे लंबा रिवर रोपवे बना हुआ है जो कि ब्रह्मपुत्र नदी पर ही है, रिवर रोपवे। एग्जाम में ये भी सवाल बन सकता है कितना लंबा है, 1.8 किलोमीटर लंबा है और 60 रुपया किराया है एक तरफ से दूसरी तरफ जाने के लिए। ऐसा नहीं मैं आया हूँ, जानकारी जानकारी होती है, आपके लिए काम की हो सकती है। तो रिवर रोपवे सबसे लंबा 1.8 किलोमीटर ब्रह्मपुत्र नदी गुवाहाटी असम में ही है। इस प्रकार के सवाल आते रहेंगे, हम लाते रहेंगे, पढ़ते रहे हमारे साथ दोस्तों। कल 1 बजे लाइव Unacademy पर जरूर मिलेगा। आगे बढ़ते हैं। ये सवाल काफी चर्चाओं में रहता है, ये झील काफी चर्चाओं में रहती है और अभी हाल में ही एक नई रामसर साइट के रूप में इसे नामित भी किया गया है। नाम है लोनार लेक। कौन सी लेक है दोस्तों? लोनार लेक जो है, पहला सवाल पूछा जा रहा है आपसे लोनार झील के बारे में। कौन से डिस्ट्रिक्ट में आती है महाराष्ट्र के?
अभी हाल में ही रामसर साइट के रूप में इसे नामित किया गया है, ये भी इंपॉर्टेंट है। अब कई जो सवाल बन सकते हैं उन सबको समझाया जाएगा। रामसर साइट बेटा ये वो साइट्स होती हैं जो कि वेटलैंड्स होती हैं और बायोडाइवर्सिटी यानी कि जैव विविधता के हिसाब से नज़रिए से काफ़ी इंपॉर्टेंट होती हैं। अब वेटलैंड क्या होते हैं? वेटलैंड वो इलाके जो आमतौर पर पानी से ढके रहते हैं, जैसे तालाब, ताल, बड़ा ताल, है ना। जैसे नैनीताल की बात करें तो वो भी एक लेक है और इनको भी आप वेटलैंड में रख सकते हैं। ये आमतौर पर परमानेंटली पानी से भरे रहते हैं, ढके रहते हैं या फिर टेम्प्रेरी तौर पर। रामसर जो है एक जगह है। अब देखिए रामसर एक जगह है, कहाँ पर है दोस्तों? ईरान में। इस जगह पर एक मीटिंग हुई, एक कन्वेंशन, एक सम्मेलन हुआ। कब हुआ? 1971 में, 1971 में हुआ। और यहाँ पर इस मुद्दे पर फैसला लिया गया कि ये जो भी वेटलैंड्स होते हैं ये जैव विविधता के नज़रिए से इंपॉर्टेंट होते हैं। अब खुद सोचिए अगर ये सूखते जाएंगे तो पानी का स्रोत कम होते जाएगा। कभी बाढ़ जैसी चीज़ आती है, ये इलाके खत्म हो जाते हैं तो बाढ़ का जो पानी है वो भरेगा कहाँ? तो इस प्रकार का संकट पैदा हो सकता है। इस नज़रिए से ये इंपॉर्टेंट माने जाते हैं और इनका संरक्षण जरूरी है। ठीक है जी। तो लोनार लेक जो है इसको भी शामिल कर लिया गया है रामसर साइट में। और इस तरह से हमारे देश में जो टोटल रामसर साइट्स हैं उनकी संख्या हो गई है इकतालीस, फोर्टी वन। आगरा में सूर सरोवर जो है उसे और लोनार झील को फोर्टी और फोर्टी वन साइट के तौर पर शामिल किया गया है। ठीक है बच्चे, कौन से डिस्ट्रिक्ट में आता है? बुल्ढाना डिस्ट्रिक्ट में आता है, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। तो इस तरह से बेटा खबरें काफी काम की हैं, सही खबरें बताई जा रही हैं, काम की बनाई जा बताई जा रही हैं, एक्सेप्शनल खबरें हैं। पढ़ने में अच्छा लग रहा होगा तो थम्स अप बीच में करते चलिएगा दोस्तों, और साथ साथ में मिश्रा टेन का कोड इस्तेमाल करिए ज़रूर फ्री क्लास को एक्सेस करने के लिए या किसी भी सब्सक्रिप्शन के लिए। आप नहीं कर रहे हैं, अपने दोस्तों से बोलिए, अपने पड़ोसी से, सगे संबंधियों से, रिश्तेदारों से, समझी समझन से, किसी से भी बोल सकते हैं इस कोड का इस्तेमाल करने के लिए। तो दोस्तों आगे बढ़ते हैं इस सवाल के साथ। लोनार लेक की एक और खास बात बता दूं दोस्तों मैं, जो लोनार लेक है इसका पानी हो गया था पिंक। क्या हो गया था दोस्तों? पिंक। सवाल मैं पहले बता चुका हूं। और पिंक होने के पीछे एक बैक्टीरिया है, इसका नाम है हेलो बैक्टीरिया। कौन सा बैक्टीरिया? Hello bacteria. ये एग्जाम में पूछा जा सकता है। ऐसे ही एक कंट्री है बोट्सवाना, जहां पर सबसे ज्यादा हाथी हैं विश्व में। वहां पर अभी हाल में ही साढ़े तीन सौ के करीब हाथियों की मृत्यु हो गई थी। उस मृत्यु के पीछे कौन सा बैक्टीरिया था? साइनो बैक्टीरिया। तो ऐसे सवाल मैं आपके सामने लाता रहता हूँ, रिवाइज कराता रहता हूँ आपको। जुड़िए मेरे साथ, बने रहिए हमारे साथ। आठ बजे करंट अफेयर पढ़िए, ऐसे ही पढ़ाऊंगा, मजा आएगा पढ़ने में। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल के साथ। एक बांध है जिसका नाम है मुल्ला पेरियार बांध। ठीक है बच्चे, कौन से राज्य में है या केंद्र शासित प्रदेश में है? बीच में ये दो राज्यों के बीच में या किसी एक राज्य या केंद्र शासित प्रदेश के बीच में विवाद का विषय है, वो कौन सा स्टेट है या फिर यूनियन टेरिटरी है? सही जवाब देना है आपको ऑप्शन में। फटाफट दोस्तों ऑप्शन में जवाब दे दीजिए, वो कौन सा स्टेट है? जवाब दीजिए रपट कर। देखिए, जब पहली चीज तो बता दूं बेटा, मुल्ला पेरियार बांध जो है ये है केरल में, लेकिन पेरियार नदी पर बना हुआ है। अब जब बात करते हैं तो ये बांध का जो पानी है जो रोका जाता है या जो है, इस पे विवाद है दो राज्यों के बीच में, वो कर्नाटक तमिलनाडु है या केरल तमिलनाडु। तो आंसर है मेरे दोस्तों केरल और तमिलनाडु। जब केरल की बात करते हैं और तमिलनाडु की बात करते हैं, पड़ोसी राज्य हैं, जल विवाद बना रहता है कई नदियों के कारण, कई बांधों के कारण। मुल्ला पेरियार बांध केरल में ही है। केरल और तमिलनाडु में इस बांध के कारण विवाद रहता है। साइलेंट वैली नेशनल पार्क यहीं पर है, याद रखिएगा। केरल की जब बात करते हैं तो कथकली और मोहिनीअट्टम यहाँ की क्लासिकल डांस हैं और लैंग्वेज यहाँ की मलयालम है। मलयालम क्लासिकल लैंग्वेज का दर्जा प्राप्त है उसे। इतनी सारी खबरें काम की हैं, स्टैटिक भी मिक्स है, करंट भी मिक्स है, और इसी प्रकार से तूफानी खबरों के लिए आप हमारे साथ बने रह सकते हैं। नाम है मेरा भास्कर प्रताप मिश्रा, Unacademy पर फॉलो करिए और मंडे टू फ्राइडे यूट्यूब पर और सैटरडे संडे को आप एक बजे Unacademy पर मिल सकते हैं मेरे साथ। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ जाते हैं अगले सवाल के साथ। निम्नलिखित में से कौन सी नदी और शहर सही ढंग से मेल नहीं खाते हैं? मतलब नदियों के किनारे जो बसे हुए शहर होते हैं वो यहाँ पर मैच कौन सा नहीं कर रहा है आपको बताना है। गोमती नदी के किनारे जौनपुर, और जौनपुर की जब बात करते हैं तो मिर्जापुर याद आ जाती है हम लोग को, लेकिन गोमती के किनारे जौनपुर बिल्कुल सही है। गोमती के किनारे लखनऊ भी बसा हुआ है। जरूरी नहीं है कि एक नदी के किनारे एक का शहर बसा हो, कई बार बच्चे इस पर भी कंफ्यूज हो जाते हैं। एक नदी के किनारे, नदी लंबी है भैया, शहर कई हो सकते हैं, है ना। कावेरी नदी के किनारे मैसूर, गलत जवाब लग रहा है, यही जवाब गलत है। कावेरी नदी की जब बात करते हैं तो कर्नाटका का एक शहर है श्रीरंगपट्टनम। श्रीरंगपट्टनम जो है वो कावेरी नदी के किनारे है। ये अभी आपका जो एसएससी का एग्जाम हुआ था उसमें पूछा गया था, श्रीरंगपट्टनम। श्रीरंगपट्टनम कर्नाटक का शहर है मेरे दोस्तों, और ये बसा हुआ है कावेरी नदी के किनारे। कर्नाटक में इकतीसवें डिस्ट्रिक्ट के तौर पर, थर्टी फर्स्ट डिस्ट्रिक्ट के तौर पर अभी एक नया डिस्ट्रिक्ट की मान्यता अप्रूवल हो चुकी है, अप्रूवल मिल चुका है उसे, और नाम है उस डिस्ट्रिक्ट का आने वाले समय में विजयनगरा। क्या नाम होगा? विजयनगरा। ये प्राचीन जो वंश था और प्राचीन जो बोल सकते हैं कि डायनेस्टी थी, ठीक है दोस्तों, उसके नाम पर इसे रखा गया है। विजयनगर सब साम्राज्य था और तुंगभद्रा नदी के किनारे बसा था। इसकी कैपिटल हम्पी होती थी और हम्पी इस समय बल्लारी डिस्ट्रिक्ट में आती है, लेकिन जब विजयनगर इकतीसवीं डिस्ट्रिक्ट बन जाएगा तो हम्पी विजयनगर में आने लगेगी। ये टूरिज्म के पॉइंट ऑफ व्यू से भी इंपॉर्टेंट हो जाएगा, इसे एक अलग दर्जा प्राप्त हो जाएगा। और अंतर्राष्ट्रीय जब हम स्टेज पे देखते हैं, मंच पे देखते हैं, तो विजयनगर को और टूरिज्म के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ज़्यादा महत्व मिलने वाला है आने वाले समय में। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, कृष्णा नदी की जब बात की जाती है तो विजयवाड़ा, जिसके साथ कृष्ण है उसकी विजय निश्चित है, याद रखिए, बिल्कुल सही जवाब है। गोदावरी के किनारे नासिक शहर बसा हुआ है, याद रखिएगा। तो आंसर जो गलत है यहाँ पर दोस्तों वो कावेरी नदी के किनारे मैसूर शहर नहीं श्रीरंगपट्टनम है, याद रखिएगा। कर्नाटक की जब बात करते हैं तो कर्नाटक के सीएम बी एस येदियुरप्पा साहब हैं और गवर्नर वहां पर इस समय वाजूभाई वाला हैं। और साथ साथ में जब हम रेशम की बात करते हैं और कॉफ़ी की बात करते हैं तो सबसे ज़्यादा पैदावार रेशम की और कॉफ़ी की कर्नाटक में ही होती है, इसे भी दिमाग में रखिएगा। कंबाला एक भैंस दौड़ होती है, बफेलो रेस होती है जो काफ़ी चर्चाओं में थी, कर्नाटक का ही वो एक स्पोर्ट्स है। ठीक है बच्चे, चलते हैं आगे बढ़ते हैं अगले सवाल पर। एक लेक के बारे में पूछा जा रहा है आपसे, हुसैन सागर है, हुसैन सागर, ये यहाँ पर सागर कर लीजिएगा, हुसैन सागर लेक है, नगर हो गया था यहाँ पर, मैंने सही कर दिया है। हुसैन सागर लेक की जब बात की जाती है दोस्तों तो ये झील कौन से शहर में स्थित है, आपको आंसर देना है। हैदराबाद, बिल्कुल सही जवाब है, हैदराबाद में है। आमतौर पर जितनी भी सागर वाली लेक्स हैं, मतलब ऐसी लेक्स जिनके नाम के अंत में सागर लगा है, वो लेक्स जो हैं मैक्सिमम राजस्थान में, लेकिन एक्सेप्शन जो है वो है हुसैन सागर के साथ, और ये हैदराबाद में। हैदराबाद तेलंगाना की राजधानी है। 2014 2 जून को तेलंगाना आंध्र प्रदेश से अलग होकर एक अलग राज्य का दर्जा प्राप्त करता है। इस वर्ष 2 जून 2020 को छठा वर्ष मनाया उसने अपने एक इंडिपेंडेंट स्टेट के तौर पर, उनतीसवें राज्य के तौर पर आया था 2014 में। इस समय हमारे देश में 28 राज्य और 8 यूनियन टेरिटरीज हैं, इनको भी दिमाग में रखिएगा। बुल्ढाना के बारे में बात की हम लोगों ने, महाराष्ट्र का जिला है और यहाँ पर लोनार लेक है। यहाँ पर कौन सा लेक है मेरे दोस्तों? लोनार लेक है। ठीक है बच्चे, अजमेर की जब बात करते हैं तो लूनी नदी के किनारे है। जयपुर की जब बात करते हैं बेटा, ये दूसरा वर्ल्ड हेरिटेज सिटी है, सेकंड वर्ल्ड हेरिटेज सिटी है, इसे अपनी किडनी में बसा लीजिएगा दोस्तों। वर्ल्ड हेरिटेज सिटी है, अपनी किडनी में इसे बसा लीजिए। आगे बढ़ते हैं और देखते हैं और कौन-कौन से सवाल हम लाए हैं आपके लिए। निम्नलिखित में से किस नदी, निम्नलिखित में से किस नदी को दक्षिण गंगा के नाम से जाना जाता है, आपको जानकारी देनी है। वो कौन सी नदी है जिसे आप दक्षिण गंगा के नाम से जानते हैं? आंसर दे दीजिए, कृष्णा, महानदी, गोदावरी या कावेरी। वन लाइनर है, आंसर है गोदावरी। ठीक है बच्चे, गंगा के बाद सबसे लंबी नदियों में से है गोदावरी। इसे आप वृद्ध गंगा के तौर पर भी जानते हैं, कई बार बोलते हैं। कृष्णा नदी की जब बात की जाती है दोस्तों तो ये नदी जो है इस पर नागार्जुना डैम, श्री सैलम डैम है, याद रखिएगा। महानदी पर हीराकुद डैम है। गोदावरी नदी के किनारे नासिक शहर बसा हुआ है। कावेरी पर सबसे पुराना डैम है कलानाई डैम, जो कि तमिलनाडु में है। ये आपसे पूछा जा सकता है सबसे पुराना डैम कौन सा दोस्तों, oldest dam in India Kallanai कौन से स्टेट में है? तमिलनाडु। ठीक है बच्चे, एग्जाम में पूछा जा सकता है। कोड याद रखिए मिश्रा टेन, ये भी पूछा जा सकता है। ठीक है जी, वो कौन सा कोड है जो कि गारंटी है सफलता की, तो उसका नाम क्या है? मिश्रा टेन, याद रखिएगा। सुबह आठ बजे करंट अफेयर भी याद रखिएगा। मध्य प्रदेश में स्थित इंदिरा सागर डैम, इंदिरा सागर बांध निम्नलिखित में से कौन सी नदी पर बनाया गया है? आपको जवाब देना है, फटाफट जवाब दीजिए मेरे दोस्तों। रफ्तार के साथ सेशन हो रहा है, ज्यादा जानकारी दी जा रही है। कहने के लिए बारह पंद्रह सवाल होंगे, लेकिन इतनी ज्यादा जानकारी आपको कम से कम तीस पैंतीस तक पहुंचा देती है। काम का सेशन है, डेली आया करिए, दोस्तों को शेयर करिए, बनिए हमारे साथ, लाइक करिए। ठीक है बच्चे, आप थम्स अप करते हैं, हमारा जोश बढ़ जाता है। आगे बढ़ते हैं। मध्य प्रदेश में स्थित इंदिरा सागर बांध निम्नलिखित में से किस नदी पर बनाया गया है? फटाफट जवाब दीजिए दोस्तों। चंबल, नर्मदा, कृष्णा या गोदावरी। तो जब हम बात करते हैं इंदिरा सागर डैम की, तो ये जो बांध है इंदिरा सागर बांध, ये बना हुआ है मेरे दोस्तों नर्मदा नदी पर। कौन सी नदी पर बना है? नर्मदा नदी पर है। नर्मदा नदी भी जब बात करें गुजरात में, तो सरदार पटेल है ना, जिसे सरदार पटेल जी के नाम पर सरदार सरोवर डैम बना हुआ है, याद रखिएगा ना। इस पर काफ़ी विरोध चल रहा था। आप मेधा पाटकर को जानते होंगे, है ना, नाना पाटेकर की बहन नहीं है, मेधा पाटकर एक समाज सेविका हैं जो लगातार इस कंस्ट्रक्शन के विरोध में थी और बहुत सारे आंदोलन किए थे उन्होंने। चंबल नदी के बारे में जब बात करते हैं तो ये एक ऐसी नदी है जो कि ओरिजिनेट भी होती है देश के अंदर और समाप्त भी हो जाती है देश के अंदर ही। ठीक है बच्चे, याद रखिएगा। तो आगे बढ़ते हैं इन खबरों के साथ, चलते हैं अगले सवाल पे, देखते हैं अगला सवाल कौन सा है। जब बात करते हैं हम लोग कावेरी नदी जल विवाद की, देखिए भैया कावेरी नदी जल विवाद बहुत तगड़ा है। निम्नलिखित में से किस राज्य का विषय नहीं है? कुल कितने राज्य हैं जो कि कावेरी नदी जल बंटवारे जल विवाद में आते हैं? कुल कितने स्टेट्स हैं? अगर ये पूछा जाए स्टेट्स और यूनियन टेरिटरी, तो इस जल विवाद में कुल तीन राज्य, तीन स्टेट हैं और एक यूनियन टेरिटरी है, एक यूनियन टेरिटरी है। इस तरह से ये संख्या मिलकर हो जाती है दोस्तों चार। केरल है, कर्नाटक और तमिलनाडु में भीषण विस्फोट है। ठीक है, मतलब दोनों राज्यों में इस जल, इस नदी के जल बंटवारे पर काफी ज्यादा विवाद रहता है। मारकाट, पिक्चरें बैन होना, ट्रांसपोर्टेशन रोक देना, सब चलता है यहाँ पर।
तेलंगाना इसका हिस्सा नहीं है, इसकी जगह पुदुचेरी इसका हिस्सा है। पुदुचेरी याद रखिएगा कौन सा यूनियन टेरिटरी है, पुदुचेरी इसका हिस्सा है। इसको अपने दिमाग में, किडनी में बसा लीजिए। आगे बढ़े दोस्तों, सब कुछ समझ आ रहा है तो थम्स अप देते चलिएगा, कोड याद करते चलिएगा और टाइमिंग भी याद होनी चाहिए। करंट अफेयर सुबह आठ बजे जरूर आइए, आपको बता दिया गया है। आगे बढ़ते हैं अगला सवाल, ताजे पानी की डॉल्फिन, यानी कि हम जब बात करते हैं फ्रेश वाटर डॉल्फिन, डॉल्फिन की जब बात करेंगे, सिंपल सी बात है मेरे दोस्तों, कौन सी नदी में पाई जाती हैं? हमारे देश में वो कौन सी नदी है जहां पर डॉल्फिन सबसे ज़्यादा संख्या में पाई जाती हैं? और 5 जून 2020 वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे, विश्व पर्यावरण दिवस पर हमारे प्रधानमंत्री द्वारा प्रोजेक्ट डॉल्फिन शुरू करने की बात कही गई थी दोस्तों, किया गया है। प्रोजेक्ट डॉल्फिन शुरू हो चुका है देश में, इनके संरक्षण के लिए कार्य किया जाएगा। नदी कौन सी जहां पर सबसे ज्यादा पाई जाती है? गंगा नदी। कौन सी नदी है दोस्तों? गंगा। और गंगा नदी की जब बात की जाती है तो गंगा से जुड़ा हुआ संग्रहालय, देश में पहला म्यूजियम जो कि गंगा से संबंधित है, कहां पर है? नाम है उसका गंगा अवलोकन। गंगा अवलोकन याद रखेगा नाम मेरे दोस्तों। और हरिद्वार में है। हरिद्वार में ही हमारे प्रधानमंत्री जी द्वारा छः नमामि गंगे प्रोजेक्ट भी शुरू किए गए हैं। हरिद्वार से जो सांसद हैं वो है रमेश पोखरियाल, जिन्होंने अभी महर्षि अरविंद पर अपनी एक किताब लिखी है, बहुत ही ज़्यादा चर्चाओं में है। रमेश पोखरियाल एजुकेशन मिनिस्ट्री संभालते हैं। उस किताब का नाम आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा मुझे, जिसकी पहली प्रति उन्होंने राष्ट्रपति को दी है गिफ्ट के तौर पर। ठीक है बच्चे, आगे बढ़ें। साबरमती के किनारे अहमदाबाद बसा हुआ है, इसको भी याद रखिएगा। अगला सवाल देखते हैं क्या है। अगले सवाल की तरफ बढ़े मेरे प्यारे मित्रों, तो निम्नलिखित में से कौन सी नदी और उसका स्थान सही ढंग से मेल नहीं खाता है? यानी कि यहां पर पूछा जा रहा है कौन सा शहर और नदी, यानी कि वो कौन सा शहर है जो किसी नदी के किनारे बसा है, सही ढंग से मैच नहीं कर रहा है। कौन सी नदी और उसके किनारे बसा हुआ शहर जो है, सिटी जो है, वो सही ढंग से मेल नहीं खा रही है। जो सिटी है वो सही ढंग से मेल नहीं खा रही है, आपको याद रखना है दोस्तों। अजमेर की जब बात करते हैं तो अजमेर पहला ऑप्शन ही गलत है। अजमेर जो है वो लूनी नदी के किनारे है। कौन सी नदी है भैया? लूनी नदी। हैदराबाद मूसी के किनारे, सही बात है। अहमदाबाद साबरमती, नासिक गोदावरी। इस प्रकार का एक क्वेश्चन एग्जाम में पक्का आता है आपको, इसीलिए मैं हर सेशन में इस प्रकार का एक सवाल कराता हूँ।
ये याद रख लीजिए दोस्तों, इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है आपके एग्जाम में। इस प्रकार के क्वेश्चंस आपके एग्जाम में आएंगे और इसी कारण से मैं सेम उसी तरह के पैटर्न आपके लिए तैयार कर रहा हूँ। ठीक है बच्चे, आगे बढ़ते हैं, अगले सवाल को देखते हैं हम लोग। आपसे पूछा जा रहा है वो कौन सा दर्रा है, वो कौन सा दर्रा है जो कि पीर पंजाल रेंज से होकर गुजरता है। ठीक है बच्चे, पीर पंजाल रेंज से होकर गुजरता है और मनाली और लेह को सड़क मार्ग से जोड़ता है। चर्चाओं में था ये काफ़ी ज़्यादा, आप सभी को पता होगा। हिमाचल प्रदेश लेके चलते हैं आपको हम, और वहाँ पर एक जगह है, खूबसूरत जगह है, हिल स्टेशन है, इसका नाम है मनाली। लोग घूमने जाते हैं, बर्फ़ देखने जाते हैं यहाँ पर। यहीं पर एक रोहतांग पास, कौन सा दर्रा? रोहतांग दर्रा। और ये रोहतांग जो दर्रा है, यहीं पर एक टनल बनाई गई है जो कि अटल जी के नाम पर है, इसका नाम है अटल टनल, जो कि विश्व की सबसे लंबी हाईवे टनल है। कितने किलोमीटर भैया? 9.02 किलोमीटर है ना। क्या मैं सही बता रहा हूँ? बिल्कुल सही बता रहा हूँ। इतनी लंबी है, जिसे बीआरओ द्वारा तैयार किया गया है, बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन द्वारा तैयार किया गया है, और 3 अक्टूबर को इसको लॉन्च किया गया, इनॉग्रेट किया गया, इनॉग्रेट किया गया प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी द्वारा। इसके बनने से दूरी भी कम हुई है और आवागमन पूरे साल बना रहेगा। पहले बर्फ पड़ने के कारण रास्ता बंद हो जाता था। तो पीर पंजाल रेंज में ही ये अटल टनल आता है, रोहतांग दर्रा आता है। ठीक है बच्चे, मनाली और लेह को जोड़ता है। तो ये मनाली और लेह हाईवे पर ही बना हुआ है, विश्व का सबसे लंबा हाईवे टनल है। ठीक है बच्चों, आगे बढ़े हम लोग। बोमला जो है ये अरुणाचल प्रदेश में है, याद रखिएगा। जल, ये जलपीसला जेलेपला है, थोड़ी सी गलतियां आज हो गई ज़्यादा इसमें, जेलेपला है मेरे दोस्तों। जेलेपला की जब बात करते हैं तो जेलेपला पास जो है मेरे दोस्तों ये कहाँ पर है, कोई पूछे आपसे तो जेलेपला है सिक्किम में। कहाँ पर है? सिक्किम में। ठीक है, जो नाथुला भी सिक्किम में ही आता है। तो रोहतांग हिमाचल प्रदेश, बोमला अरुणाचल प्रदेश, जेलेपला बात करें तो सिक्किम और नाथुला भी सिक्किम। दोस्तों सेशन को समाप्त करने का समय आ चुका है। कोड एक बार फिर से बता देता हूँ, मिश्रा टेन। कोई भी सब्सक्रिप्शन लेते हैं दोस्तों इस कोड का इस्तेमाल करिए, दस परसेंट की छूट है। कोई डाउट है, कैसे पढ़ना है, क्या पढ़ना है, क्या नहीं पढ़ना है, अपने मन में जितने भी प्रकार के आपकी दिक्कतें हैं उनको आप Unacademy एप्लीकेशन पर मैसेज का ऑप्शन आता है, आप मुझे मैसेज कर सकते हैं, मैं आपको रिप्लाई ज़रूर करूंगा। तो दोस्तों फॉलो कर लीजिए मुझे भास्कर प्रताप मिश्रा को। आठ बजे करंट अफेयर डेली आता है, जरूर देखिए। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा और साथ साथ में मुझे फॉलो कर लीजिएगा। आज के लिए इतना काफ़ी है। जय हिंद, जय भारत, बाय बाय, टेक केयर। मिलते हैं कल दोपहर को एक बजे और सुबह आठ बजे करंट अफेयर में। Thank you.